ये डर का महल बनाने में आप लोगों को कुछ फाइदा होता होगा या तथाकतित को कुछ फाइदा होता होगा लेकिन देश का बड़ा नुकसान होता है देखे, मेरे समझ में एक बात नहीं आती, कि जितनी भी देश की जंता है, ये देश की जंता तो डरने डरने काम नहीं कर रही है, ये काम कौन कर रहा है, ये आप भी अच्छी तरह जानते हैं, मैं बता रहा हूँ, ये सब सियासी पार्टी की लोग हैं, कौन सी सियासी के जन संग आ जाएगा बीजी पी आ जाएगी और मुसल्मान डरता रहे अब उसका बिलकूल घृट हो गया अब बीजी पी हिंड़ूं को मसलमानों से क्यागर इनकी जन संक्या बढ़गे मुसलमानों से मेरी पूरी बास सब्सक्राइब मेरी 어떠 diss आपके लिए मज़े होगा सर, यहाँ पर देश में धंकी दी जा रही है, आपके लिए मज़ा होगा, एक मंदिर तोड़क दिया गया, आपके लिए मज़ा होगा, अमरनाथ यात्रा में हाईवे ना रोका जाए, और लोगों को आने जाने की जादत दी जाए, वो आपके जो लोग दर्शन करने के लिए जाते हैं उन्से पूछे देखिए जब आप अमर्णाथ यातरा के लिए जाते हैं और नहीं आप जाके देखें आपके देखें कश्मीरी मुसलिमान मिलेंगे आपको सारा काम करते हुए कि दुनिया में ऐसा कौनसा तीर्थ है ऐसी कौनसी तीर्थ यात्रा है जो पचास हजार सैनिकों की संगीनों के साय में होती है ये कौनसा ये कैसी श्रद्दा है कि जहां लोग निहत्थे बस में बैठी हुई औरतें गोलियों से भून दी जाती है ग्रिनेड फेके जाते हैं लोग मरते हैं और एक बार नहीं छेछे साथ साथ बार हुआ ऐसा साथ मैं आप को को बेजना चाते हैं आप जाना चाते हैं कि नहीं नहीं जब तक आप नहीं जब तक यह नहीं बोलेंगे हम कश्मीर जाने अंदोलन कैसे चलाओं गाम है इनको बोने ने बताएए कश्मीर जाने लायक होगा, जिस दिन वहाँ जिहाद का जबड़ा तोड़ा जाए ना मैं जाओंगा, जिस दिन वहाँ बंदू की नली तोड़ी जाएगी मैं जाओंगा, इस देश का तिरंगा लेकर मैं लाल चौक पर खड़ा हो सकता हूं डर के उपर डिबेट होगा अराम से करते हैं, आराम आराम से अपने समय पे बोलते हैं साके सब्रो सुन सके